दोस्तों कोरोना वाइरस के मद्दे नजर लगे लॉकडाउन के बीच आंध्य परदेश के गंटूर जिले के पुलिस कर्मी की तस्वीर सोशल मीडिया पर वाइरल हो गई है इस तस्वीर में एक ASI सड़क किनारे बैटकर नमाज अधा करते दिख रहे हैं गंटूर के लाला पेट पुलिस स्टेशन में तैनात करीम उल्ला असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर हैं जिनोंने ड्यूटी के साथ रोजा भी रखा है ड्यूटी के दौरान वो नमाज किसी खाली जगर पर बैटकर कर लेते हैं देश फर में लॉक्डाउन की बीच शनिवार से रमजान का महिना शुरू हो गया है जिसने मुस्लिम समाज के लोग रोजा रखते हैं लॉक्डाउन में करीम उल्ला की ड्यूटी चेक पोस्ट पर लगी है ये वैरल तस्वीर 26 अपरल रवीवार की बताई जा रही है रवीवार को करीम उल्ला अपने रोजी के साथ ड्यूटी भी करते रहे इसी दौरान उन्होंने ड्यूटी पॉइंट के पास ही खुली सड़क के किनारे नमाज भी अदा कर ली बताया जारा है कि जिस वक्त करीम उल्ला नमाज पढ़ रहे थे उनके साथ सिपाई चेक पोस्ट पर संभाल रहे थे आपको बता दें कि आंद्र प्रदेश पुलिस में A.S.I. करीम उल्ला बेहद इमान दर अफसरों में से एक हैं दोस्तों लोगडाउन के दोरां ड्यूटी पर तैनात होने के बावजूद उन्होंने लाखों लोगों की मदद भी की है लगातार सामगरी वित्रण कराने में भी उन्होंने बहुत सायोग दिया है इस तरहें अबादत कर मानों ये संदेश दे रहे हों कि अल्ला की अबादत करने के लिए किसी जमावड़ी की जरूरत नहीं अल्ला इश्वर हमारे अंदर ही बसते हैं इनसान या उसके संसकार सही गलत हो सकते हैं दोस्तों मजभ या धर्म नहीं और करीम उल्ला इसी का बहतरीन उधारण है कोई भी धर्म हमें आतंक या हिंसा करना नहीं सिखाता करीम उल्ला जिस तरह शिद्दत और इमानदारी के साथ अपनी ड्यूटी निभाने के साथ साथ इबादत कर रहे है ये बात वाकर दिल छुजाती है हिंदू या मुसल्मान नहीं बलकि इस नेक दिल इनसान के लिए एक लाइक तो बनता है दोस्तों हमारे साथ पनी रहने के लिए आप सभी करते हैं दिल से धन्यवाद क्योंकि आप हैं तो हम हैं